दोस्तों यार Asus की तरफ से इंडिया में Asus ExpertBook B5 Flip OLED launch हो चुका है। ये B5302 model number के साथ आता है। इसमें हमें जो है लेटेस्ट 11th जनरेशन के इंटेल कोर के प्रोसेसर्स देखने को मिलेंगे और वहीं पे आपको लॉन्ग बैटरी लाइफ भी इसमें देखने को मिलती है। तो वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं और आप सभी को अगर पूरी डिटेल्स जाननी है और प्राइस भी, तो ज़रूर से जो है वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप किए। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना कोई टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले बात करते हैं Asus ExpertBook B5 Flip OLED की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इस लैपटॉप में जो है इसे आप लैपटॉप कह सकते हो, इसमें टच स्क्रीन भी मिलती है, तो इसे आप जो है टैबलेट के जैसे भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये जो लैपटॉप है 360 डिग्री हिंज डिज़ाइन के साथ आता है, तो इसे आप जो है आराम से जो है एक लैपटॉप में कन्वर्ट कर सकते हो या फिर एक टैबलेट मोड में भी कन्वर्ट कर सकते हो। और वहीं पे ये anti glare H D R O L E D की डिस्प्ले के साथ आता है, तो टच को सपोर्ट करता है ये डिस्प्ले और कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे दिखेंगे क्योंकि इसमें आपको ओ एल ई डी की डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसमें आप कंटेंट वगैरह काफ़ी अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। जो स्क्रीन है इसकी वो 13.3 इंच की फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ आने वाली स्क्रीन है और इस लैपटॉप में हमें विंडोज़ 10 का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलता है। वहीं पे आप चाहो तो विंडोज़ 11 में अपग्रेड भी कर सकते हो, ये ऑप्शन अवेलेबल है इसमें। और वहीं पे 400 निट्स की जो है पीक ब्राइटनेस देखने को मिलेगी इसके डिस्प्ले की, 100% D C I P three colour gamut भी मिलता है। और वहीं पे इंटेल कोर आई फाइव और इंटेल कोर आई सेवन के इलेवेंथ जनरेशन के प्रोसेसर्स के वेरिएंट में ये देखने को मिलता है। वहीं पे इंटेल एक्सी ग्राफिक्स का भी सपोर्ट मिल जाता है। बात करें इसके रैम की तो sixteen G B of D D R four type वाली रैम मिलती है, जिसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो 3200 मेगाहर्ट्ज़ की है। और वहीं पे अगर यूज़र्स चाहें तो अपग्रेड भी कर सकते हैं इस रैम को फोर्टी एट जी बी तक, जो ये काफ़ी कमाल की बात है। और यहाँ पे ExpertBook B5 Flip में आप सभी को जो है दो एस एस डी के स्लॉट्स मिलते हैं। यहाँ पे आप टू टी बी तक जो है डुअल स्टोरेज कैपेसिटी को जो है यहाँ पे एक्सेस कर पाओगे। तो आपको जो है स्टोरेज या रैम से कोई भी दिक्कत वाली बात यहाँ देखने को नहीं मिलेगी इस लैपटॉप में। इस लैपटॉप में जो है हमें फुल साइज़ का कीबोर्ड देखने को मिलता है और टच पैड भी काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है। ExpertBook B5 Flip OLED में एक और मॉडल आता है जिसमें हमें थ्री डी एन आर का कैमरा देखने को मिलता है, जो कि रिड्यूस करता है नॉइज़ को 23% तक क्लियर वीडियो क्वालिटी के लिए। इसमें वेबकैम भी आपको देखने को मिल जाएगा जो कि फिजिकल शील्ड के साथ आता है। इस लैपटॉप में आप सभी को जो है सिक्सटी सिक्स डब्ल्यू की जो है यहाँ पे बैटरी देखने को मिल जाएगी। 4 सेल वाली बैटरी है, 12 आवर्स तक जो है यहाँ पे आप यूसेज इससे ले सकते हो, ऐसा Asus का कहना है। और ये बैटरी जो है फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करती है, तो 39 मिनट्स में जो है ये 60% तक चार्ज हो जाता है। लैपटॉप 1.30 केजीज का है और इसका जो प्राइस है इंडिया में वो one lakh thirty nine thousand rupees से स्टार्ट होता है 11th generation Intel Core i seven processor के लिए, और वहीं पे सिक्सटीन जी बी की रैम भी मिलती है।
आप इसे जो परचेस कर सकते हो Asus के ऑथराइज्ड कमर्शियल पीसी पार्टनर्स से एंड जहां पे भी आप जो इसे खरीदना चाहो वहां पे आप जाके खरीद सकते हो ऑल ओवर इंडिया में। सो, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी को कैसा लगा इस जो है लैपटॉप का वीडियो ज़रूर से बताना एंड अपने ओपिनियन शेयर करना कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ आप सभी से अगले वीडियो में।